क्या आप Cheque Bounce के केस में एक्यूज्ड हैं या फिर आपको Cheque Bounce Case में एक्यूज्ड बना दिया गया है, या फिर आप पे एक झूठा मुकदमा Cheque Bounce Case का डाल दिया गया है, या फिर आपके चेक का मिसयूज हो गया है, तो ये वीडियो आपके लिए है। सो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में मैं आपको एक ज़बरदस्त तरीका ऐसा बताऊंगा कि आप Cheque Bounce Case से बाइज्जत बरी हो सकते हैं। हाँ, आपने बिल्कुल ठीक सुना कि अगर आप पे कोई झूठा केस पड़ गया है या फिर आप Cheque Bounce Case में एक्यूज्ड हैं, तो आपको मैं ज़बरदस्त तरीका बताऊंगा कि कैसे आप उस केस से बाइज्जत बरी हो सकते हैं, क्योंकि ये ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने पॉइंट डिसाइड कर दिया गया है। लेटेस्ट इस पे कानून आ चुका है। सो फ्रेंड्स, मैं हूं एडवोकेट मोहित और आप देख रहे हैं हमारा चैनल Mohit Singh Ruhal. अगर आपने चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि Cheque Bounce से रिलेटेड बहुत ही बड़े कंटेंट इस चैनल पे आने वाला है। सो फ्रेंड्स, बिना किसी देरी के चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सो फ्रेंड्स, आज की वीडियो जो है वो स्पेशल एक्यूज्ड के फेवर में है, लेकिन ये वीडियो जो एक्यूज्ड के फेवर में तो है, लेकिन इससे जो कंप्लेनेंट भी सीख सकता है कि उसने अपना जो Cheque Bounce का केस कैसे लड़ना है और उसको क्या लेसन मिला है। और जिस जजमेंट में ये लो पॉइंट डिसाइड किया गया था, सबसे पहले मैं उस जजमेंट का नाम बता देता हूं, जिसका नाम है राजाराम वर्सेस मरुथाचलम। 2023 की लेटेस्ट ये ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट है जिसमें ये लो पॉइंट डिसाइड किया गया था। अब हम इस केस के फैक्ट्स जान लेते हैं। अब इस केस में क्या हुआ कि इस केस में कंप्लेनेंट कहता है कि मैंने एक्यूज को पैसा दिया था साढ़े तीन लाख, साढ़े तीन लाख, दो बार मैंने जो है वो एक्यूज को पैसा दिया था सात लाख रुपए। एक्यूज कहता है कि मैंने कोई भी पैसा नहीं लिया है। अब कंप्लेनेंट के पास क्या है, कंप्लेनेंट के पास चेक थे। अब कंप्लेनेंट ने जो वो चेक लगा दिए। अब चेक लगाने के बाद जो वो चेक है वो बाउंस हो गए अकाउंट क्लोज की वजह से। अब कंप्लेनेंट ने लीगल नोटिस दिया एक्यूज्ड को कि मेरे पैसे दिए जाए। अब लीगल नोटिस के बाद कंप्लेनेंट ने एक्यूज्ड पे Cheque Bounce का केस डाल दिया कि इसने मेरे पैसे देने हैं। अब एक्यूज्ड उसमें पेश हुआ, उसने बेल कराई और बेल कराने के बाद इस केस को फाइट किया गया। अब कंप्लेनेंट ने जो अपनी एविडेंस दी उसमें एक भी सिंगल प्रूफ नहीं था कि इसने मेरे जो सात लाख रुपए देने हैं। अब यहाँ पर जो एक्यूज्ड का काउंसल है वो उससे रिसीट मांगता है कि आप कोई रिसीट दिखाइए कि इसने पैसा लिया है, या फिर आपने इसके अकाउंट में डालें तो वो दिखाइए, या फिर किसके सामने दिए तो उसको प्रूव कराइए, या फिर अगर आपने अपनी आईटीआर में अगर इसको दिखाया है तो वो लेके आइए। लेकिन यहाँ पर कंप्लेनेंट कोई भी प्रूफ नहीं लेके आता और ना ही अपनी आईटीआर लेके आता कि मैंने जो है कि इसको पैसे सात लाख रुपए दिए हैं, या फिर अपनी कोई फाइनेंशियल स्टेटमेंट ये नहीं दिखाता कि मेरी कैपेसिटी है इसको सात लाख रुपए देने की। अब यहाँ पर कंप्लेनेंट ने जो अपना सारा का सारा एविडेंस क्लोज कर दिया कि मेरे पास चेक है और इसके सिग्नेचर हैं। यहाँ पर लेकिन कोई भी ऐसी स्टेटमेंट या फिर प्रूफ वो नहीं दिखा सका कि उसने जो एक्यूज्ड को पैसा दिया है। अब यहाँ पर ट्रायल कोर्ट से जो एक्यूज्ड बरी हो जाता है। अब कंप्लेनेंट जाता है हाई कोर्ट में। ऑनरेबल हाई कोर्ट अब ये कहता है कि हालांकि कंप्लेनेंट ने कोई भी प्रूफ नहीं दिया है, लेकिन उसके पास चेक है और जो चेक एक्यूज्ड का है और उस पर एक्यूज्ड के सिग्नेचर भी है। तो अब यहाँ पर section 139 जो है वो प्रजम्पशन आती है कंप्लेनेंट के फेवर में कि कंप्लेनेंट के पास चेक भी है और उस पर एक्यूज के सिग्नेचर भी हैं, तो ये प्रज्यूम कर लिया जाता है कि एक्यूज ने कंप्लेनेंट को वो चेक कोई ना कोई लीगल लाइबिलिटी उतारने के लिए दिया है। और यहाँ पर हाई कोर्ट ने एक्यूज को कन्विक्ट कर दिया और ट्रायल कोर्ट का जो डिसीजन था उसको रिवर्स कर दिया। अब जो एक्यूज है वो गया ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट में। अब ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट में मेन बहस यही थी, कंप्लेनेंट की तरफ से ये बहस थी कि मेरे पास चेक है और चेक पे जो एक्यूज के सिग्नेचर हैं और मेरे पास कैसे इसकी कस्टडी आई, एक्यूज ये प्रूव नहीं कर सका तो उसको मेरा अमाउंट देना है, चाहे मैं कोई भी प्रूफ नहीं दिया है या मेरे पास कोई भी ऐसा सिंगल प्रूफ नहीं है या फिर मैंने आईटीआर में नहीं दिखाया है, तो भी जो मेरे फेवर में section 139 की प्रिजम्पशन है और एक्यूज को मेरा पैसा देना बनता है। अब एक्यूज की तरफ से ये आर्ग्यूमेंट थे कि इसने चेक को मिसयूज किया है और जो चेक दिया है उसके रिगार्डिंग सात लाख रुपए के जो दो चेक इसने कहे हैं कि साढ़े तीन लाख रुपए, साढ़े तीन लाख रुपए मैंने दो बार में दिए हैं, तो इसने कोई भी अपनी फाइनेंशियल कैपेसिटी नहीं दिखाई है और आईटीआर में भी इसने जो अमाउंट नहीं दिखाया है और ना ही कोई ऐसी रसीद दिखाई है कि एक्यूज ने कंप्लेनेंट से पैसा लिया है। और यहाँ पर एक चीज़ और प्रूव हो गई थी कि एक्यूज के जो काउंसिल ने एक इनकम टैक्स ऑफिसर बुला के ये प्रूव करवाया था कि इसने जो कंप्लेनेंट ने अपनी आईटीआर में कोई भी ऐसी चीज़ नहीं शो की है कि सात लाख रुपए जो एक्यूज को दिया गया है। तो यहाँ पर दोनों पार्टी के फाइनल आर्ग्यूमेंट सुनने के बाद ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने ये ऑब्जर्वेशन दी कि हालांकि 139 जो सेक्शन है वो कंप्लेनेंट के फेवर में है और जो प्रजम्पशन है वो कंप्लेनेंट के फेवर में जाती है और ये माना जाता है कि एक्यूज ने कहीं ना कहीं जो कंप्लेनेंट का पैसा देना है, लेकिन ये जो प्रजम्पशन है वो है रिबटेबल प्रजम्पशन, जिसको पलटा जा सकता है और एक्यूज या तो खुद की गवाही लेके आ सकता है या फिर कंप्लेनेंट ने जो भी डॉक्यूमेंट दिए हैं या फिर कंप्लेनेंट की जो भी गवाही है उससे भी उस प्रजम्पशन को रिबट किया जा सकता है, पलटा जा सकता है। अब यहाँ पर जो एक्यूज ने डाउट क्रिएट कर दिया था कि मैंने इसका कोई भी पैसा नहीं देना है, क्योंकि एक तो अमाउंट जो है वो सात लाख रुपए है और सात लाख के बाद कंप्लेनेंट ने कोई प्रूफ नहीं दिखाया, ना ही कोई रसीद है, ना ही आईटीआर में दिखाया है, ना ही उसने बैंक स्टेटमेंट दिखाई है, ना ही कोई उसने पर्सन जो है वो एग्जामिन करवाया है। और एक्यूज ने जो है वो इनकम टैक्स ऑफिसर भी बुलाया है और ये दिखाया कि इसने इनकम टैक्स में नहीं दिखाया और ना ही इसकी कोई फाइनेंशियल कैपेसिटी है। तो यहाँ पर सारी ऑब्जर्वेशन होने के बाद ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने यही कहा कि जो section 139 की जो प्रजम्पशन थी कंप्लेनेंट के फेवर में, उसको एक्यूज ने रिबट कर दिया है और इस केस में एक्यूज को बाइज्जत बरी कर दिया गया था। ये ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट की Latest Judgment आई है, लेटेस्ट कानून आया है।
एक्यूज्ड के फेवर में कि कैसे एक्यूज जो है वो अपना केस जीत सकता है। इसमें अब एक्यूज्ड को क्या सीखने को मिला कि अगर उस पर Cheque Bounce का केस झूठा पड़ गया है या फिर उसको Cheque Bounce Case में फंसाया गया है या फिर उसका चेक मिसयूज हुआ है, कोई भी सिचुएशन उसके साथ है, तो वो ये पॉइंट जो है इनका सहारा लेके Cheque Bounce का केस जीत सकता है कि वो अपने केस में प्रूव कराए कि कंप्लेनेंट की कोई भी फाइनेंशियल कैपेसिटी नहीं है और ना ही उसने जो ये अमाउंट है वो इनकम टैक्स रिटर्न में दिखाया है। तो ये कुछ पॉइंट का जो सहारा लेके और इस जजमेंट का सहारा लेके कोई भी एक्यूज जो है अपने केस में बाइज्जत बरी हो सकता है। और कंप्लेनेंट को जो इस केस से क्या सीख मिली कि अगर वो एक्यूज को पैसा देता है तो उसके बैंक अकाउंट में दे या फिर उससे रसीद ले या फिर कोई ना कोई ये पर्सन प्रूव करे कि उसके सामने ये पैसा दिया है या फिर उस अमाउंट को जो है वो इनकम टैक्स रिटर्न में ज़रूर दिखाए। सो फ्रेंड्स, ये थी वीडियो जिसमें आपने जाना कि एक्यूज जो है Cheque Bounce के केस से कैसे बाइज्जत बरी हो सकता है। सो फ्रेंड्स, अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अगर आपने चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि Cheque Bounce से रिलेटेड बहुत ही बढ़िया कंटेंट इस चैनल पे आने वाला है। Thank you so much, bye bye.